और अब भोपाल से बड़ी खबर है, जहां पर मंत्री narendra shivaji patel के बेटे पर आरोपों के मामले में मानव अधिकार आयोग ने संज्ञान लिया। भोपाल पुलिस से 15 दिन में जवाब भी मांगा गया है। घटना का सीसीटीवी फुटेज और मेडिकल रिपोर्ट्स भी मांगी गई हैं। पुलिस से मांगा जवाब कि किस आधार पर चार पुलिसकर्मियों को निलंबित किया गया है, ये जांच अब की जाएगी और उसकी जवाब जब पेश किए जाएंगे उसके मुताबिक फैसला होगा। मंत्री narendra shivaji patel के बेटे पर आरोपों के मामले में मानव अधिकार आयोग ने संज्ञान लिया। और आप ये देखिए, इसके कुछ वीडियोस भी सामने आए हैं जब एक, एक युवक के साथ इन लोगों ने मारपीट की और युवक जान बचाकर एक रेस्टोरेंट में जा छुपा था और वहां पर मौजूद जो मैनेजर थे, पति पत्नी थे, उनके साथ भी मारपीट की थी। और ये पूरा मामला जब थाने पहुंचा तो मंत्री खुद पहुंचे और वहां पर भी सस्पेंड करा देने की वो धमकी देने लगे और आखिरकार जो चार पुलिसकर्मी हैं उन्हें सस्पेंड भी किया गया। अब यही सवाल पूछा गया कि आखिरकार किस आधार पर चार पुलिसकर्मियों को सस्पेंड किया गया है। बड़ी खबर भोपाल से है। और सीधे रुख करेंगे, संवाददाता वासु चौरे लाइव जुड़ गए हैं। वासु, ये पूरा मामला अब मानवाधिकार आयोग के संज्ञान में आया है और अब मंत्री के पुत्र के खिलाफ जो आरोप लगे हैं, अब इसकी गहन जांच होने की बात सामने आ रही है।
हाँ बिल्कुल, देखिए ये पूरा मामला जिस तरह से शनिवार देर शाम को सामने आया और उसके बाद से लगातार इस पूरे मामले में डेवलपमेंट हो रहे हैं। पहले तो दोनों ही पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई, फिर चूंकि मंत्री के बेटे से जुड़ा हुआ मामला है तो सियासत भी इस मामले पर खूब गरमाई। खुद congress के प्रदेश अध्यक्ष jitu patwari थाने पहुंचे थे और वहां पर उन्होंने सख्त कार्रवाई की मांग की थी और निष्पक्ष कार्रवाई की मांग की थी। और इस मामले से जुड़े हुए जब तमाम वीडियो फुटेजेस सामने आए, सोशल मीडिया पर वायरल हुए, पार्क में कब्जे की बात भी जो है वो सामने आई, तो उसके बाद अब मानव अधिकार आयोग ने भी संज्ञान लिया है और पुलिस से और पार्क के मामले में संबंधित एजेंसी से जवाब मांगा है कि क्या कुछ कार्रवाई अब तक की गई है, आने वाले समय में क्या कुछ कार्रवाई आप लोग करने वाले हैं, अगर पुलिसकर्मियों का सस्पेंशन हुआ है तो वो किस आधार पर हुआ है, अगर पार्क में कब्जे की बात सच है तो उसकी भी जांच की जाए और वहां से कब्जा मुक्त कराया जाए, क्योंकि पार्क जो है वो पूरी सोसाइटी का है, सभी लोगों के लिए उपयोग की जगह है। और इसके अलावा थाने में जिस तरीके से जो अभद्रता की बातें निकलकर सामने आई उसमें कितनी सच्चाई है, इसके भी सीसीटीवी फुटेजेस और जो लोग मौके पर मौजूद थे उनके बयानों के आधार पर जांच होनी चाहिए और सिलसिलेवार रूप से इस पूरे मामले में कार्रवाई हो, ये जवाब जो है मानव अधिकार आयोग की ओर से मांगा गया है। बहरहाल अब देखना होगा कि इस पूरे मामले को लेकर पुलिस और
बिल्कुल, और साथ ही वासु, यहाँ पर हम देख पा रहे थे कि सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने खुद इस पूरे विषय को संज्ञान में लिया था और इस पर नाराजगी भी उन्होंने व्यक्त की थी। उनका कहना था कि जो भी दोषी होगा उस पर एक्शन लिया जाएगा।
बिल्कुल, देखिए कल बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा का बयान सामने आया था कि ये जो पूरा मामला हुआ है, उन्होंने इस पर साफ तौर पर कहा था कि गुंडागर्दी करने का हक और अधिकार किसी को भी नहीं है, चाहे कोई भी पक्ष हो, कोई भी नेता हो या फिर आम आदमी हो।
हाँ।
इस पूरे मामले को लेकर जो पुलिस है वो अपनी जांच करेगी और पुलिस की जांच में जो भी तथ्य निकलकर सामने आएंगे उस लिहाज से आने वाले समय में कार्रवाई करना सुनिश्चित किया जाएगा।
बहुत शुक्रिया आपका वासु तमाम जानकारी के लिए। तो आप ये देखिए कि सुनिश्चित किया जाएगा और इसकी और जांच होगी। पुलिसकर्मियों के सस्पेंशन को लेकर भी इसमें गहराई से जांच की जाएगी और अब ये देखना है कि क्या कुछ तथ्य।